नमस्कार, मैं Abhishek Goswami आप सभी का फिर से एक बार स्वागत करता हूं अपने इस नए ब्लॉग वीडियो में। दोस्तों, कुछ दिनों पहले आपने देखा fly ash bricks के बारे में मैंने बताया था, मैनुअल मशीन के बारे में बताया था। काफ़ी सारे लोगों ने उस वीडियो को पसंद किया और सबकी इंक्वायरी थी कि इसका ऑटोमेटिक मशीन कैसा होता है और ऑटोमेटिक ईंटें कैसी बनाई जाती है। तो आज फिर से हम एक प्लांट में पहुंच चुके हैं और आज के इस वीडियो में मैं आपको ऑटोमेटिक मशीन दिखाने वाला हूं। पहले मैं इधर ईंटा दिखा दूं, इधर ना जो fly ash bricks से ईंटें बनाई जाती है उसका शेप वगैरह दिखा दूँ, कितना अच्छा फिनिशिंग है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। और ये पूरी ईंटें बनकर तैयार है। और जैसा वो पिछले वीडियो में मैंने बताया था कि इस ईंट से अगर आप घर बनाते हैं तो आपको बाकी सारी जो लागत आती है वो खर्च कम पड़ती है। और ये ईंटें लगभग जो रेड वाली चिमनी वाली ईंटें हैं उसी के प्राइस में आता है, लेकिन मजबूती उससे ज़्यादा है। और गवर्नमेंट ने जो चिमनी वाली ईंटें हैं उस पर रोक लगा चुकी है। गवर्नमेंट ने हर जगह रोक लगाया गया है कि भाई इसे आ, सरकारी काम में तो ये यही ईंटा यूज होगा, चिमनी वाला ईंटा नहीं यूज होगा। बाकी धीरे धीरे जगह जगह प्रदूषण के कारण चिमनी को बंद किया जा रहा है और आने वाले दिनों में यही उद्योग चलने वाला है और यही ईंटें सभी तरह के मकानों में लगने वाले हैं। आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ पे स्टॉक आप देख सकते हैं। और ये मशीन दिखाने से पहले हम लोग रॉ मटेरियल के बारे में बात कर लें। ये ईंटें बनाने के लिए मैंने पिछले वीडियो में दिखाया था आपको फ्लाई ऐश जो बोलते हैं, जैसे इसका नाम से ही आप वाकिफ़ हैं कि fly ash bricks इसको बोला जाता है, यानी थर्मल पावर का जो राख होता है, कोयले का कोयले का जो राख होता है fly ऐश, वो यूज होता है। जैसे कि आप पीछे में देख सकते हैं ये fly ऐश है और इसके साथ स्टोन का डस्ट यानी जो गिट्टी का जो बुरादा होता है वो मिक्स किया जाता है और इसमें कुछ मात्रा में रेशियो के अनुसार से सफ़ेद वाला बालू और उसमें सीमेंट मिक्स किया जाता है।
सफ़ेद वाला बालू और सीमेंट चार चार मतलब
चार चीज़ें मिलाई जाती है और कुछ केमिकल भी मिलाया जाता है इसमें बाउंड के लिए, और अपना वो अपने आवश्यकता अनुसार पानी मिलाया जाता है। और काफ़ी सारे जब बात की जाती है ना फ्लाई ऐश की, तो लोगों को लगता है कि राख, पता नहीं राख से ईंट कैसे बनता होगा। तो एक बार हम आपको दिखा दें कि ये फ्लाई ऐश दूसरी क्वालिटी का है। आपको लग रहा होगा कि जब मैं पहली बार वीडियो बनाया था तो उस समय मुझे लगा था कि कोई किसी तरह का राख होता होगा, लेकिन ये राख दूसरे तरह का होता है, काफ़ी मजबूत इससे ईंटें बनती है। अभी हम लोग चलेंगे, मशीन दिखाएंगे आपको फुल्ली ऑटोमेटिक। पिछले वीडियो में मैं दिखाया था आपको मैनुअल मशीन, आज के इस वीडियो में मैं आपको फुल्ली ऑटोमेटिक मशीन दिखाने वाला हूं। और लास्ट में मैं पूरा टोटल बजट आपको बताऊंगा कि इस तरह का आप अगर उद्योग लगाना चाहते हैं तो आपको कितना खर्च करना पड़ेगा। ये आप मेरे पीछे देख सकते हैं, ये बैकग्राउंड में ये फुल्ली ऑटोमेटिक हाइड्रोलिक प्रेस वाला मशीन है। और इसमें जैसे पिछले वीडियो में मैंने दिखाया था कि मिक्सिंग का अलग और फिर ईंटें बनाने का वो अलग मशीन था, लेकिन ये जो है पूरा सेट एक साथ है और इसमें सीधे सारा मटेरियल इसमें मिक्सर में डाला जाएगा एक बार में, फ्लाई ऐश और जो स्टोन डस्ट होता है, सीमेंट होता है और आवश्यकता अनुसार इधर पानी इसी से आ जाएगा इसमें, और जो केमिकल होता है, जो बॉन्डिंग के लिए केमिकल मिलाया जाता है, सब मिला देंगे इसमें, मशीन को चालू कर देंगे और उसके बाद जो मिक्स होने के बाद अपने आप जो मटेरियल होगा इस पट्टे के माध्यम से उस मशीन में जाएगा और मशीन में जाने के बाद उधर हाइड्रोलिक प्रेस है और एक बार में इधर इधर पट्टे के माध्यम से इधर हाइड्रोलिक मशीन में आएगा इसमें, और ऑटोमेटिक जो है ईंटें बन के यहाँ से बाहर निकल के यहाँ पे आ जाएगी और फिर यहाँ से ले जाके सूखने के लिए रखा जाएगा। ये कितने डाई की मशीन है? एक बार में छः ईंटें निकलती है।
जी।
थोड़ा सा इधर दिखा दें, हम आपको दिखा दें कि ये मशीन हाइड्रोलिक प्रेस है, पूरा हाइड्रोलिक सिस्टम इधर लगा हुआ है और पट्टे के माध्यम से इसमें रॉ मटेरियल आता है। और आप देख सकते हैं ये प्लाई बोर्ड है, प्लाई बोर्ड पे ईंटें बाहर निकलती है यहाँ से और उसे सूखने के लिए रखा जाता है। अभी आपने देखा पूरा मशीन का सिस्टम हमने दिखा दिया कि कैसे ऑटोमेटिक, फुल्ली ऑटोमेटिक है। आप सीधे मिक्सर में मटेरियल डालेंगे, वहाँ से कुछ नहीं करना आपको, सीधे पट्टे के माध्यम से जो मटेरियल होगा यहाँ तक हाइड्रोलिक प्रेस तक पहुँचेगा और इसमें प्रेस होकर ईंटें बाहर आ जाएगी। पूरा आपने देख लिया देख लिया कि कैसे ईंटें बनती है फुल्ली ऑटोमेटिक मशीनों से। अब मशीनों के बारे में आपके मन में सवाल उठ रहा होगा कि इस तरह का सेटअप लगाने के लिए आपको लागत कितना आएगा, आपको खर्च कितना करना पड़ेगा, अलग अलग बजट क्या होगा, क्या क्या चीज़ें इसमें आपको लेनी होगी, मशीनें लेनी होगी और अलग से और क्या क्या चीज़ें लेनी होगी। ये सारी चीज़ें जानने के लिए हम आपको जो मशीन के एक्सपर्ट हैं हमारी टीम में, हम उनसे बात कराना चाहेंगे। मगध मशीनरी से मनन गोस्वामी जी हमारे साथ हैं, बड़े भैया, और शिवा इंडस्ट्री से हमारे साथ विप्लव भैया साथ में हैं। दोनों लोग से हम जानना चाहेंगे कि इस सेटअप को लगाने के लिए क्या खर्च आएगा और क्या क्या अलग से सामान आपको लेना होगा। पहले हम लोग मशीन के बारे में बात करते हैं।
मशीन की बात किया जाए सर तो अलग अलग टन के हिसाब से मशीन आता है, जो कि आप स्टार्टिंग बारह से पंद्रह लाख में आप कर सकते हैं मिनिमम।
हम्म। हम्म हम्म हम्म
मिनिमम जो है बारह से पंद्रह लाख की मशीन आएगी।
हाँ।
इससे ऊपर जितना आप जाइए, जितना टन बढ़ेगा, उस हिसाब से मशीन का रेट बढ़ेगा।
माने मिनिमम बारह लाख में मशीन आप स्टॉक कर सकते हैं, बारह से पंद्रह के बीच में।
जी।
उसके बाद जीएसटी वगैरह अलग से लगेगा,
जिसमें आपको जीएसटी, ट्रांसपोर्टिंग और आपको जो इंस्टॉल चार्ज है, ये एक्स्ट्रा है।
माने जीएसटी आपको अलग से देना होगा जो आ, सारे मशीनों पे जैसे लोग देते हैं। और बाकी ट्रांसपोर्टिंग, अगर मशीन खरीद के जो जितना दूर ले जाता है, और फिर इसका इंस्टॉलेशन कैसे होता है?
जी जी। इंस्टॉलेशन हमारा इंजीनियर जाएगा और साइट पे जाकर करेगा।
अच्छा, इसमें और क्या, जैसे मशीनें आपने खरीद लिया, और क्या चीज़ें आपको लेनी होगी?
देखिए, अगर मशीन के अलावा ये ट्रॉली देख रहे हैं, ईंटा ढोने के काम में आता है, आ, मतलब ऐस वगैरह फ्लाई ऐस वगैरह ढोने के काम में आता है। ये जो देख रहे हैं, हाँ, इसी पे हाँ इसी पे ईंट आके रुकता है और इसी को लेकर के आपको धूप में सुखाना पड़ता है।
हाँ अच्छा, ये प्लाई वगैरह बोर्ड वगैरह भी लेना पड़ेगा अलग से।
देखिए, इस बिज़नेस के बारे में अगर बात करेंगे तो ये बिज़नेस आज के समय के सबसे उभरता हुआ बिज़नेस है, क्योंकि सरकार ने भी अपने नियम में संशोधन कर दिया है।
हम्म।
जो आप भट्ठा वाला ईंट देखते थे उसको प्रदूषण के चलते आने वाले दिनों में अभी भी बैन है, लेकिन आने वाले दिनों में पूरी तरीके से बैन हो जाएगा।
हम्म।
और लगभग दो साल से गवर्नमेंट ने ये भी पारित कर चुका है कि जितनी भी सरकारी बिल्डिंग बनेंगी उसमें यही ईंट का इस्तेमाल होगा। तो वाकई में बहुत अच्छा काम है आज के समय के लिए।
देखिए, ये लोगों में जागरूकता भी की भी कमी है। लोगों को लगता है कि चिमनी वाली ईंटें जो है वही मजबूत होती है, लोग जानते नहीं हैं इसके बारे में। अब आप समझ सकते हैं एक एग्जाम्पल के तौर पे कि जो मिट्टी से पका के जो ईंटें बनाई जाती है और ये कहीं से जो ईंट है ये सीमेंट से बनाई जाती है, सीमेंट, कंक्रीट और फ्लाई ऐश मिक्स करके। तो आप जाहिर सी बात है सीमेंट वाली ईंटें जो है मिट्टी वाली ईंटों से ज़्यादा मजबूत होगा।
देखिए एक और भी बात है, वो वो ईंट जो होती है वो ढाई इंच की होती है और ये तीन इंच की होती है। अगर आप मकान बना लेते हैं उसके बाद से फिनिशिंग करते हैं तो उसमें प्लास्टर का खर्च आपको कम गिरता है बनस्पत उसके। तो ये काफ़ी अच्छा मजबूती के भी लिहाज से आपको काफ़ी बेहतर है।
अच्छा, फिनिशिंग बढ़िया आता है इसमें, बाकी घर का काम वगैरह में मैंने इसकी चौड़ाई,
लेबर भी कम आएगा
हाँ,
इसमें लेबर भी कम आएगा बनाने में।
सर। फिनिशिंग जब सही रहेगा तो आपको लेबर की भी जो खर्च है ना वह फिफ्टी परसेंट पे आ जाएगी।
आप भट्ठा में देखते थे कि पचास सौ लेबर काम करता है, यहाँ उतने लोगों की जरूरत नहीं है, पाँच आदमी काफ़ी है यहाँ पे।
हम्म
और बाकी ये सब मशीनें रखी है छोटे छोटे, जैसे उठाने के लिए, ट्रॉली ढोने के लिए, सफिशियंट है यहाँ के लिए।
हम्म। अच्छा, मैंने यहाँ पे देखा कि जन, जनरेटर सेट भी रखा गया है।
देखिए अभी तो क्या है कि बिहार में तो 18 से 20 घंटा रहता है, लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि ऑर्डर अगर ज़्यादा है और आप में अगर है कि भाई चूँकि ऑर्डर यहाँ अगर ज़्यादा आपको मिलता है तो दिनों रात प्रोडक्शन होता है।
हम्म।
तो आपको ये देखना है, अगर दिनों रात प्रोडक्शन चाहिए, 24 घंटा प्रोडक्शन करना है तो उसका लाइट का व्यवस्था भी, चूँकि बरसात का मौसम है, देहाती एरिया है, तो वहाँ पे लाइट वगैरह कभी-कभी ज़्यादा एक दो दिन ख़राब भी हो जाता है। अगर आप चाहें तो बिना डीजे के भी कर सकते हैं, लेकिन अगर आप पूरी तरीक़ा से स्ट्रांग होना चाहते हैं कि हर ऑर्डर को हम फुलफिल करें तो आप डीजे का भी व्यवस्था रखिए।
हम्म। अच्छा, हमने देखा है laghu udyog बिहार में दो चीज़ों से फेल, जब हम रिसर्च कर रहे हैं, जब वीडियो बनाने के लिए जाते हैं तो मैं काफ़ी इस पर एनालिसिस करता हूँ, तो मुझे अभी तक जो निकल कर सामने आई दो चीज़ों से जो laghu udyog होता है फेल होता है कि एक तो रॉ मटेरियल समय से नहीं मिल पाता है और मशीनें जो है बाहर से दूर दूर से लोग मशीनें मंगाते हैं और कुछ भी ख़राब होने पे फिर वो सर्विस नहीं मिल पाता है। तो इसका आप लोग कैसे ख्याल रखते हैं?
देखिए इसकी रॉ मटेरियल जो है तो आपको लोकल में मिल रही है, फ्लाई ऐश का जो थर्मल पावर से मिल जाएगा।
हम्म। हम्म।
अगर आप गिट्टी का जो टुकड़ा है वो आप झारखंड से ले सकते हैं, नहीं है तो उसके जगह आप उजला वाला बालू भी यूज कर सकते हैं।
हम्म। हम्म।
और सीमेंट की बात है तो सीमेंट तो हर एक चौक चौराहे पे आपको मिल रहा है, तो रॉ मटेरियल की इसमें कहीं कोई टेंशन नहीं है, आप लोकल से परचेज कर लीजिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
दूसरी रही सर्विस के लिए, तो इसके लिए आप निश्चिंत रहिए कि आपको 24 घंटे से लेकर बहत्तर घंटे के बीच में सर्विस मिलेगी।
माने आपका मैकेनिक जाके सेट करेगा, कुछ भी ख़राब होता है तो एक कॉल पे जाके आप लोग सेट करवाएंगे। तो आप देख रहे थे यहाँ पे सर्विस की बात हो गई, लागत की बात हो गई, और कुछ इसमें बताना चाहेंगे आप?
सेल के लिए भी हम लोग ये देते हैं। देखिए जितने भी सरकारी भवन है, अब तो प्राइवेट लोग भी जागरूक हो गए हैं कि भाई ये ईंट जो है उससे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, तो सेल के लिए भी हमारे पास कॉल आता है, काफ़ी हम लोग सेल में भी हेल्प करते हैं।
हम्म। देखिए सेल में तो कहीं ना कहीं हम लोग काफ़ी आप सभी के सपोर्ट से हम लोग मायने रखते हैं, क्योंकि लोगों को इसके बारे में पता नहीं है। लोगों को लगता है कि ये फॉरेन में, खासकर दुबई वगैरह में जो बिल्डिंगें बनती है, स्क्वायर में जो ब्लॉक आता है, उन सारी चीज़ों का ये इस्तेमाल होता है। अपने तरफ ये अभी देरी से पहुंचा है, लेकिन विदेशों में ये काफ़ी दिनों से यूज हो रहा है और अपने तरफ भी हम लोगों के माध्यम से लोगों में जागरूकता बढ़ रही है कि ये ईंटें कहीं ना कहीं उस ईंट से बेहतर है और इसकी लंबाई चौड़ाई जो है ना, फिनिशिंग और लंबाई चौड़ाई कहीं उस ईंट से ज़्यादा बेहतर है और कहीं ना कहीं रेट में ज़्यादा अंतर नहीं है।
देखिए सर, इसमें जो है ना क्वालिटी की बात अगर करें तो सही पैमाने में अगर बनाया जाए इस ईंट को तो जो भट्ठा वाली ईंट है उससे 20 से 30 परसेंट ही मजबूत होगा, पहला चीज़।
अच्छा, इसमें नोना का भी जो पुराने ईंटों में शिकायत होता था नोना लगने का, काफ़ी पुराने मकानों में आपने देखा होगा कि ईंट झड़ जाती थी, वो सबसे इसमें बीमारी नहीं है।
नहीं, इसमें नहीं है। इसमें इसलिए नहीं कि भट्ठा वाली ईंट जो है उसमें जब जब पानी आएगा तो पानी खाता है, और यह बस नया भर दस दिन पंद्रह दिन जो पानी इसको अथी करना है उसके बाद यह पानी नहीं सोखता है।
हम्म।
इस
अच्छा, इस उद्योग में एक और अच्छी बात है कि आपने देखा होगा बरसात के दिनों में जो चिमनी वाली ईंटें होती है उसका रेट बढ़ जाता है, उसके लागत खर्च बनाने में खर्च बढ़ जाता है, क्योंकि बरसात में ईंटें ख़राब होती है और बरसात में चिमनी चल नहीं पाता। लेकिन इसका है कि मैंने देखा कि दो से तीन दिनों में ईंट तैयार हो जाता है सूखन सूखने के बाद,
दो से तीन दिन नहीं, दो से तीन घंटा इसको देना होगा। जब यह टाइट हो जाए सीमेंट उसके लिए छाया में रख सकते हैं, और पानी जितना ही पड़ेगा उसके लिए मजबूत।
बाकी छाया में रख के भी।
आप जैसे मकान देखते हैं बन जाता है, उसमें जितना पानी डालिए उतना ही स्ट्रांग होता है, उसके लिए काफ़ी है।
तो ये माने बनाने में भी खर्च कम है और बनाने का प्रोसेसिंग, जैसे बड़ी वाली चिमनी में होता है कि पथेरा लाना पड़ता है आप अपने तरफ झारखंड से,
पथेरा लाना पड़ता है। उसके अलावा अगर मिट्टी का अगर आप ईंटी सांचा में कर करके ज़मीन पे रखते हैं तो भीग गया तो ईंटी मतलब ईंट वो ख़राब हो गया।
और फिर वो पर्यावरण के लिए भी कहीं कहीं ना कहीं से मिट्टी खोदा जाता है, जहाँ गड्ढा किया जाता है और कोयले से फिर प्रदूषण बढ़ता है।
तो यहाँ धुआं वुआं का ये सब चक्कर नहीं है, मतलब प्रदूषण डिपार्टमेंट ही ही इसको ये करता है भाई सबसे अच्छा फ्लाई ऐश का ही ईंट होता है, वो आने वाले दिन में पूरी तरीके से बंद होने का संभावना है।
तो कहीं ना कहीं आपने देखा अभी कि आने वाले दिनों में इस ईंट का डिमांड बढ़ने वाला है, लोगों में धीरे धीरे जागरूकता आएगी तो इस ईंट को लोग यूज़ करेंगे और अभी भी डिमांड ज़्यादा है। इसका प्रोडक्शन क्या है इस मशीन का?
इसका प्रोडक्शन सर वही आठ घंटे का नौ हज़ार पीस है।
आठ घंटे में नौ हज़ार पीस माने एक मशीन से आसानी से बना सकते।
अगर आपको ज़्यादा ऑर्डर है तो आप इसको दो शिफ्ट में आसानी से चला सकते हैं।
प्रॉफिट की बात की जाए, सारी लागत के बाद अगर प्रॉफिट की बात की जाए तो जैसे एक घंटे एक या आठ घंटे में नौ हज़ार बना रहे हैं आप, तो अगर एक दिन का इनकम हम लोग देखें,
जी, आठ घंटे में।
देखिए बहुत अगर कम हम छाँटेंगे, बहुत कम ही अगर लेके चलेंगे तो एक से डेढ़ रुपये का पर ईंट के हिसाब से अगर है, अगर ले सब कुछ हटा करके अगर दस हज़ार ईंटा हमारा प्रोडक्शन होता है तो दस हज़ार रुपये आपको कहीं नहीं गया है, सब कुछ अगर हटा देते हैं तब भी।
लेबर कॉस्ट मजदूरी सब पर डे का।
हाँ, तो इससे ज़्यादा प्रॉफिट क्या चाहिए आपको? दस हज़ार पर डे आता है, तीन लाख चार लाख रुपये महीना आता है, अगर ज़्यादा शिफ्ट में चलाते हैं तो और भी ज़्यादा आएगा।
अगर इसमें बिजली की बात की जाए तो कितना फीस लगता है इसमें?
बिजली ट्रिपल फेज का है ना?
ट्रिपल फेज है सर इसमें।
तो यानी कहीं ना कहीं कमर्शियल आपको कनेक्शन लेना होगा।
ऊपर सेकंड फ्लोर पे भैया चलिए, सेकंड फ्लोर पे ऑफिस है, बैठिए बस, वहाँ लड़का लोग
जी, कमर्शियल इसमें वही दस एच पी का कनेक्शन लेना पड़ेगा।
इसमें मोटर कौन सा है इसमें?
है, हम दस मिनट में आ रहे हैं।
ये हाइड्रोलिक जो क्या खपत होता है बिजली का?
हाँ, किसी से पूछिएगा मगध मशीनी का ऑफिस किसे है, सेकंड फ्लोर पे चलिए।
ये जो है आपको देख रहे हैं थ्री एच पी की मोटर है, माने थ्री फ़ेज़ फाइव एच पी की मोटर लगी है।
हम्म
ऊपर जो गियर बॉक्स में देख रहे हैं वह डेढ़ एच पी की लगी हुई है और साथ में आपको मिक्सचर में पाँच एच पी की लगी हुई है।
हम्म हम्म। माने एक कमर्शियल कनेक्शन आपको लेना होगा।
जी, एक कमर्शियल कनेक्शन लेना होगा ट्रिपल फ़ेज़ का।
चलिए, ये और पूरा उद्योग अगर लगाते हैं तो अगर सर्टिफिकेट की बात करें तो हमको लग रहा है कि उद्यमी जो सर्टिफिकेट होता है उद्योग आधार, उस पर इसको चला सकते हैं और जीएसटी के साथ एक जीएसटी लेना होगा और उद्योग आधार पे आप इस उद्योग को चला सकते हैं।
जी बि, बि, बिल्कुल बिल्कुल।
काफ़ी डिमांड है। और कुछ इसमें बताना चाहेंगे?
दूसरी चीज़, एक चीज़ और है सर, अगर उद्योग आधार से आप इसको रजिस्ट्रेशन करा रहे हैं और इससे लोन रहे हैं तो आपका जो बिजली में बिजली बिल आती है उसमें उद्योग आधार उद्योग ऑफिस से इसके लिए सब्सिडी आती है आपको।
अच्छा, माने बिजली में भी सब्सिडी सरकार दे रही है।
जी, बिजली में भी सब्सिडी है, आपके रूम रेंट में सब्सिडी है, सारे चीज़ में सब्सिडी दे रही है अलग से।
बिल्कुल। देखिए, सरकार काफ़ी हद तक बढ़ावा दे रही है, ज़रूरत है आपको जागरूक होने की और आपको समझने की कैसे लोन भी प्रोवाइड कर रही है। आपको खड़ा करने के लिए सरकार तत्पर है, लेकिन ऐसा नहीं संभव कि रूम में बंद होकर सरकार को कोसते रहिए कि सरकार कुछ नहीं कर रही है। इसके लिए आपको बाहर जाना होगा, मेहनत करना होगा, प्रयास करना होगा। निश्चित ही जो जिनके पास योग्यता है वो आगे बढ़ेंगे ही।
ज़मीन पे काम दिखना चाहिए सरकार को।
बिल्कुल। तो बहुत सारी सरकार की स्कीमें हैं जो आप जानकारी के अभाव में उसका लाभ नहीं ले पाते हैं। अभी तो बिहार युवा उद्यमी योजना और बिहार महिला उद्यमी योजना का अभी सरकार 10 लाख रुपए दे रही है, जिसमें 50 परसेंट सब्सिडी भी दे रही है। इसकी जानकारी के लिए आप हमारे उद्योग परामर्श केंद्र आप देख सकते हैं, पहुंच सकते हैं Gopalganj में, या डिस्क्रिप्शन में मैं नंबर दे दूंगा। आप जो सरकार की स्कीमों के बारे में अगर जानकारी चाहते हैं तो bihar laghu udyog परामर्श केंद्र में संपर्क करके आप इसकी जानकारी ले सकते हैं। फिलहाल अभी हमने आपको दिखाने की कोशिश की fully automatic fly ash bricks machine के बारे में, और आपने बहुत कुछ जाना कैसे आप बना सकते हैं, कैसे आप प्रॉफिट कमा सकते हैं, मशीनें कैसे लगा सकते हैं। मशीन अगर प्लांट अगर ये सब लगाना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में आपको कॉन्टैक्ट डिटेल मिल जाएगा, आप उस पर संपर्क करके मशीनों के जो एक्सपर्ट हैं जैसे विप्लव जी हैं, मनन गोस्वामी जी हैं, तो आप इन लोगों से संपर्क करके आप मशीन के बारे में जानकारी ले सकते हैं और अपना फैक्ट्री लगवा सकते हैं। अभी देख सकते हैं सुदूर गांव क्षेत्र में हम लोग हैं और यहाँ पे अच्छा खासा ये फैक्ट्री चल रहा है। फिलहाल आज के इस वीडियो में हम लोग विदा चाहेंगे। हम चाहेंगे कि आपको आज का ये वीडियो कैसा लगा, आज का ये business ideas आपको कैसा लगा, हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए और हमारे लिए कोई सुझाव हो तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। और फिलहाल के लिए आज हम विदा चाहेंगे आपसे। हम फिर मिलते हैं किसी ऐसे ही नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप बने रहिए हमारे ब्लॉग चैनल के साथ। नमस्कार, धन्यवाद।